पवन सिंह के विरोधी खेमा भी उनके गाने का दीवाना है, लेकिन वो बात और है कि उसे पब्लिकली कहने में उन्हें थोड़ी हिचक होती है। लेकिन भाई ये सारा कुछ तब देखने को मिला जब पवन सिंह की आवाज़ की फ़ैन कही जाने वाली रिनी चंद्रा। अब आप ये कहेंगे ये कौन है, तो हम आपको बता दें कि खेसारी के खास मैनेजर विवेक सिंह की पत्नी है रिनी चंद्रा, जिन्होंने पानी पानी सॉन्ग गाया था और अक्षरा सिंह को आवाज़ दी थी। इन्होंने स्टेज पर जब पानी पानी सॉन्ग का लॉन्चिंग था उस वक्त स्टेज पर जब इनसे भोजपुरी गाना गाने को कहा गया तो इन्होंने पहले ये कहा कि इन्हें भोजपुरी आती नहीं है और ये भोजपुरी में सिर्फ एक ही गाना गाती है और वो है लॉलीपॉप लागेलू। और रिनी ने इस सॉन्ग को बाकायदा स्टेज पर गाया भी, लेकिन जैसे ही रिनी ने इस सॉन्ग को गाया विवेक सिंह अपना मुंह छुपाते हुए फिरने लगे। पूरे स्टेज पर उन्होंने अपने मुंह को अपने टी शर्ट से कवर कर रखा था। ये देख उनकी पत्नी रिनी हंसने लगी, क्योंकि वो ये बहुत अच्छे से जानती थी कि खेसारी के गाने के लॉन्चिंग पर वो पवन सिंह का गाना गा रही हैं, जिससे सुर्खियां तो बनेंगी ही बनेंगी। बाद में रिनी ने गाना ख़त्म करने के बाद सॉरी भी कहा और लोगों को ये बताया कि भोजपुरी में सिर्फ वो एक ही गाना गाती हैं। अब आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि खेसारी के खेमे में भी लॉलीपॉप की कितनी डिमांड है। वैसे अमूमन भोजपुरिया स्टार्स एक दूसरे के गाने पे परफॉर्म करना बिल्कुल पसंद नहीं करते। हाँ, ये बात और है, दोस्ती यारी में ये सब कुछ चल जाता है, लेकिन फिलहाल खेसारी और पवन में दोस्ती का कोई भी एंगल नहीं दिख रहा है और ऐसे में इस तरह की हरकत होती है तो भाई लोग सोचने लगते हैं कि किसका पलड़ा भारी है। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल न।